दोस्तों jio financial service की बात करें तो यहाँ पे क्वार्टर थ्री का रिजल्ट हमारे सामने आ चुका है। इस बार रिजल्ट ने थोड़ा सा हमें मायूस किया है क्योंकि कंपनी का रिवेन्यू और प्रॉफिट दोनों ही गिरा है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि अभी तो बिजनेस बराबर शुरू ही नहीं हुआ है। इन्होंने अभी एप्लीकेशन लगाई है म्यूचुअल फंड के बिजनेस के लिए, आर बी आई से इसकी परमिशन मांगी है, तो अभी समय लगेगा बिजनेस पूरा शुरू होने में, सेटल होने में। इसके बीच में कुछ बड़े फैसले लिए गए, कुछ नई अपॉइंटमेंट हो रही है, ये सारी बातें इस रिजल्ट के दौरान निकल कर आई है, जिसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। और आज हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी देखी रिजल्ट से पहले, क्योंकि बाजार में भी शानदार तेज़ी थी, उसका असर भी देखने को मिला। तो ये रिजल्ट को लेकर ब्रोकरेज हाउस की क्या राय है और क्या टारगेट हो सकते हैं, क्या इस समय इस रिजल्ट के बाद हमें खरीदारी करनी चाहिए या फिर एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के कारोबार को देख लेते हैं। तो स्टॉक की शुरुआत हुई दो सौ अट्ठावन पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। फ्राइडे की क्लोजिंग दो सौ पचपन के आसपास थी। इंट्राडे में दो सौ उनसठ का हाई भी बना, काफ़ी अच्छी तेजी बनी और लो है वो दो सौ सत्तावन का है। और क्लोजिंग अंतर में देखें तो आप देख सकते हो कि दो सौ सरसठ के आसपास रही, जहां पे चार पॉइंट आठ दो परसेंट की शानदार तेजी देखने को मिली। तो आज बहुत बड़ा जंप देखने को मिला। आप देखें तो एक फ्रेश हाई बनाई है स्टॉक ने। वॉल्यूम में बहुत ज़बरदस्त उछाल था आज। पिछले एक महीने पहले इसका टू करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले थ्री करोड़ का वॉल्यूम होता, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और फ्राइडे को फाइव करोड़ का वॉल्यूम होता है, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। आज एट करोड़ का वॉल्यूम, यानी वॉल्यूम लगातार बढ़ रहा है। ये देख सकते हो पिछले एक महीने से वॉल्यूम में इजाफा हो ही रहा है। अब आज इंट्राडे लो टू सौ सत्तावन का है, लेकिन जो हाई है वो दो सौ उनसठ का, जो फ्रेश हाई बन गई है। बिल्कुल लिस्टिंग के बाद ये पहली बार आज उस हाई को इसने टच किया, ये बहुत बड़ी बात है। एक तरह से एक नया इतिहास रचा है। बिल्कुल बावन वीक का लो देखें तो दो सौ दो का है और हाई दो सौ उनसठ का है। तो बिल्कुल देख सकते हो कि फ्रेश हाई बनाई रिजल्ट के पहले। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें, आठ जनवरी को स्टॉक दो सौ बयालीस के आसपास था, जहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट की गिरावट हुई। नौ जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग दो सौ बयालीस के आसपास थी, जहाँ पे पॉइंट वन परसेंट की गिरावट हुई। और दस जनवरी की बात करें तो दो सौ चालीस के आसपास स्टॉक रहा, जहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट की फिर से गिरावट हुई। लेकिन ग्यारह जनवरी को स्टॉक दो सौ इक्यावन के आसपास है, जहाँ पे चार पॉइंट चार परसेंट की शानदार तेजी बनी। और बारह जनवरी की बात करें तो स्टॉक दो सौ पचपन के आसपास है, जहाँ पे एक पॉइंट चार परसेंट की तेजी बनी। और आज इसने एक फ्रेश हाई बना दिया स्टॉक तेजी से दौड़ते हुए। अब यहाँ पे कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का ऐलान कर दिया है। कंपनी का जिस बार जो नेट प्रॉफिट है वो दो सौ तिरानवे पॉइंट आठ दो करोड़ के आसपास रहा है, जहाँ पे छप्पन परसेंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बड़ी गिरावट देखने को मिली है। अब आप देख सकते हो कि पिछले क्वार्टर में ये सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट करोड़ के आसपास था प्रॉफिट, तो उस हिसाब से प्रॉफिट में बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। रिवेन्यू में भी देखें तो बत्तीस परसेंट की गिरावट है।
Revenue four hundred thirteen crore के आसपास, जो पहले सिक्स हंड्रेड एट करोड़ के आसपास था। कुल मिला के देख सकते हो कि इस बार रिवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में ही कमी आई है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के हिसाब से देखें या ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो कमज़ोर रहा है रिजल्ट। अब इसके पीछे जो सबसे बड़ी रीज़न है कि कंपनी ने अपने बिजनेस की अभी शुरुआत की है। अभी इनको जो प्रॉफिट मिलेगा वो आने वाले एक दो क्वार्टर के बाद मिलेगा, क्योंकि अभी अभी इनका इंश्योरेंस का बिजनेस शुरू हुआ है, ये अभी तक इनके प्रॉफिट में वो ऐड नहीं हुआ है। इसके अलावा म्यूचुअल फंड का बिजनेस के लिए तो अभी इन्होंने एप्लीकेशन लगाई है। तो कुल मिला के एक दो क्वार्टर तो हमें और देखने को, उसके बाद में ही ओरिजिनल रिजल्ट हमारे सामने आएगा। जो बिजनेस पटरी पे आएगा उसके हिसाब से रिजल्ट देखने को मिलेगा। पिछले रिजल्ट में जो वृद्धि थी वो रिलायंस के बाद में डीमर्जर की वजह से वो रिजल्ट सामने आया था। उसका इसमें कुछ पॉजिटिव इफेक्ट वही था कि वो कंपनी से जुदा होने के बाद उसका रिलायंस के अंदर जो मुख्य बिजनेस था उसके हिसाब से इनका जो बिजनेस का जो हिस्सा मिला है उसके हिसाब से वो रिजल्ट था। अब कंपनी पूरी तरह से अलग हो गई तो अब रिजल्ट अपने हिसाब से आएगा, उसमें थोड़ा सा हमें वेट करना होगा। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। जियो फाइनेंशियल सर्विस की तरफ से कहा गया है कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस से उन्होंने श्री हितेश कुमार सेठिया को कंपनी के डायरेक्टर और यहाँ पे देख लो कि कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के तौर पे अपॉइंट किया है। नवंबर दो हज़ार तेईस से उनकी ये कार्यकाल शुरू हो चुका है और इसकी जानकारी दी गई। तो ये अपॉइंटमेंट हुई है। ये देख लो कि जो हितेश कुमार सेठिया है वो फॉरेन नेशनल, यानी वो इंडियन नेशनल नहीं है बल्कि जर्मनी का पासपोर्ट है उनके पास। तो देख सकते हो कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो रूल्स है उसके तहत यहाँ पे परमिशन मांगी गई है उनकी अपॉइंटमेंट को मंजूर करने के लिए। तीन साल का उनका कार्यकाल होगा जो नवंबर पंद्रह दो हज़ार तेईस से शुरू होगा। इसके अलावा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की तरफ से एक और यहाँ पे नॉमिनेशन मंजूर किया गया, जिसमें देख कमेटी और ऑडिट कमेटी के अप्रूवल के लिए, जिसमें रूपाली अधिकारी सावंत एज ग्रुप और इंटरनल ऑडिट कंपनी के तौर पे वो होंगे, जो पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस से उनका कार्यकाल शुरू होगा। इसके अलावा देखें तो यहाँ पे सुधीर रेड्डी जो ग्रुप चीफ कॉम्प्लायंस ऑफिसर के तौर पे अपॉइंट किए गए, तो ये देख सकते हो कि कुछ नई अपॉइंटमेंट हुई है। तो लगातार अब नई टीम आ रही है और अपॉइंटमेंट हो रही है, उस हिसाब से लग रहा है कि अब बिजनेस तेज़ी से बढ़ेगा। और इसके अलावा देखें तो चार जनवरी को एन बी एफ सी ने यहाँ पे देखो कि ब्लैक रॉक के साथ मिलकर म्यूचुअल फंड के बिजनेस के लिए सेबी के अंदर एप्लीकेशन लगाई है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि आने वाले समय इसका पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो रिजल्ट भले ही इस बार कमज़ोर हो लेकिन उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। बिजनेस अब शुरू होने वाला है, आने वाले समय इसका बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। तो वैसे अगर आप डीप में स्टॉक मिले और इस रिजल्ट के बाद थोड़ी सी गिरावट हो तो उसका मौके का फ़ायदा उठा के आपको निवेश करना चाहिए। वैसे देख लो कि के आर चौकसी की तरफ से इसमें बाई की रेटिंग दी गई है, उन्होंने इसको कवरेज करना शुरू किया है और देख सकते हो कि उन्होंने इसमें बिजनेस को काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ उम्मीद किया कि आगे भी बढ़ेगा बिजनेस ऐसे ही। और कंपनी का जो बिजनेस है जिसमें आप देखें तो कंपनी अपनी सभी कंपनियों के माध्यम से, जिसमें Jio finance limited, Jio insurance broking limited, Jio payment solution limited और जियो वेंचर्स यानी जियो पेमेंट बैंक लिमिटेड, इनके जो मुख्य बिजनेस है उसके माध्यम से कारोबार को तेज़ बढ़ाएंगे। और इनके पास एक मजबूत कस्टमर बेस ऑलरेडी है जिसका फ़ायदा उठा के वो मोबाइल ऐप के माध्यम से बिजनेस को बढ़ाएंगे।
तो कुल मिला के यहाँ पे उन्होंने खरीदारी की सलाह दी है और बाई की रेटिंग के साथ दो सौ नब्बे का टारगेट दिया है। दूसरी तरफ देखें तो प्रभुदास लीलाधर की तरफ से भी इसमें खरीदारी की सलाह है। उन्होंने यहाँ पे देख लो कि दो सौ तीस से दो सौ बीस का एक सपोर्ट है और उस इस लेवल के आसपास आप ऊपर में मिले तो आप खरीदारी करें। और एक सपोर्ट देखें तो दो सौ छत्तीस का सपोर्ट है और आने वाले समय टारगेट दो सौ साठ और फिर दो सौ सत्तर के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो खरीदारी की सलाह दी जा रही है। दूसरी तरफ ए बी पी रिसर्च की तरफ से देखें तो महेश एम ओझा ने भी इसमें खरीदारी की सलाह दी है। उन्होंने इसके जो टारगेट सेट किए वो दो सौ नब्बे और फिर तीन सौ दस के टारगेट दिए। आपको दो सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगाना है और उसमें बने रहना है। तो ओझा का कहना है कि बिल्कुल ये टारगेट आपको देखने को मिल सकता है, आने वाले समय पॉजिटिव संभावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ मेहता इक्विटीज़ के जो रिसर्च एनालिस्ट है प्रशांत तामसे तापसे, उन्होंने भी इसमें खरीदारी की सलाह दी है। उनके हिसाब से आने वाले समय पॉजिटिव संभावना बनेगी और स्टॉक आपको दो सौ नब्बे से तीन सौ के लेवल दिखा सकता है। तो बिल्कुल यहाँ पे निवेश का मौका बन रहा है। तो कुल मिला के बहुत सारे जो ब्रोकरेज हाउस है वो लगातार खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। ऐसे में आपको भी jio financial service में निवेश करना चाहिए। भले ही इस समय रिजल्ट आपको थोड़ा सा कमज़ोर दिखाई दे, लेकिन इस रिजल्ट में सबसे जो बड़ी बात है कि अभी कंपनी का कामकाज शुरू ही हुआ है। इस रिजल्ट में वो आपको उसका इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। आने वाले दो क्वार्टर में, यानी क्वार्टर फोर के बाद ही हम कल्पना कर सकते हैं कि इसका ओरिजिनल रिजल्ट हमारे सामने होगा। फिलहाल बिजनेस की शुरुआत हुई है। अब एक बार हम इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो दो सौ तैंतालीस का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो दो सौ इकतीस तक स्टॉक जाएगा और गिरावट का माहौल बना तो फिर दो सौ तेईस तक जा सकता है, यानी दो सौ तेईस तक जा सकता है गिरावट हुई तो। पॉजिटिव माहौल बना तो दो सौ तिरसठ का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार किया तो दो सौ इकहत्तर तक स्टॉक जाएगा। तो पहला रेजिस्टेंस तो आज ब्रेक हो चुका है, अब सेकंड रेजिस्टेंस दो सौ इकहत्तर के आसपास है, इसको पार करते स्टॉक आपको दो सौ तिरासी तक जाता हुआ दिखाई देगा, यानी दो सौ अस्सी को पार कर लेगा, फिर तीन सौ तक जाने की संभावना बन जाएगी। तो बिल्कुल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए डिप में खरीदारी का अच्छा मौका है। रिजल्ट की वजह से हो सकता है कुछ दबाव देखने को मिले तो उसमें आपको डिप में जरूर खरीदारी करनी चाहिए। आने वाले समय jio financial service आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.